Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas three one tech में। तो फ्रेंड्स, मुझे काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हमने यूट्यूब पर काफ़ी सारी शॉर्ट वीडियो देखी हैं, उसमें से हमने कुछ 15 से 20 सेकंड की वीडियो देखी, छोटी शॉर्ट वीडियो देखी, वो बहुत जल्दी Viral हो रही हैं, उन पर काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ देखने को मिल रहे हैं। और उनमें से कुछ ही शॉर्ट्स हमने ऐसी देखी जो छोटी हैं, पंद्रह से बीस सेकेंड की हैं, लेकिन उन पर व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं। और कुछ हमने बड़ी शॉर्ट्स भी देखी जो पचास से पचपन सेकेंड तक की हैं और उन पर भर भर के व्यूज़ आ रहे हैं, मिलियंस में व्यूज़ आ रहे हैं। लेकिन ऐसे ही कुछ और शॉर्ट्स भी देखी जो बड़ी हैं लेकिन उन पे व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं। तो हम काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो गए हैं कि हमें अपनी शॉर्ट वीडियो कितने सेकंड की बनानी चाहिए जिससे हमारी शॉर्ट वीडियो तुरंत Viral हो जाए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि अगर आप एक शॉर्ट क्रिएटर हैं तो आपको अपनी शॉर्ट वीडियो कितने Seconds की बनानी चाहिए जिससे आपकी वीडियो तुरंत Viral हो जाए। वीडियो छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि यूट्यूब की तरफ से आप 59 Seconds तक का शॉर्ट बना सकते हैं, मतलब आप उनसठ सेकंड तक की कोई भी शॉर्ट वीडियो आप बना सकते हैं। अब आपका एक कन्फ्यूज़न रहता है कि हम बड़ी शॉर्ट बनाएं या छोटी शॉर्ट बनाएं, पंद्रह सेकंड की बनाएं, बीस सेकंड की बनाएं, चालीस सेकंड की बनाएं या पचपन सेकंड की बनाएं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपकी शॉर्ट वीडियो का Viral होना इस पर डिपेंड नहीं करता कि आपकी शॉर्ट वीडियो कितने सेकंड की है, बल्कि वो इस पर डिपेंड करता है कि आपका जो टॉपिक है वो क्या है, आप उस टॉपिक पे जिस पे आप शॉर्ट बना रहे हो वो ऑडियंस को कितना आपके चैनल से कनेक्ट कर रहा है, आपकी उस शॉर्ट वीडियो से कनेक्ट कर रहा है, कितनी उस पर ऑडियंस इंगेजमेंट आता है, उस चीज़ पे डिपेंड करता है आपका शॉर्ट वीडियो। अगर आप एक पंद्रह से बीस सेकंड का शॉर्ट बनाते हैं और अगर आप उसमें बहुत ही अच्छा और क्रिएटिव शॉर्ट बनाते हैं, ऑडियंस को मजबूर कर देते हैं अपनी वीडियो पर रुकने के लिए, तो आपका वो शॉर्ट वीडियो तुरंत Viral हो जाएगा। लेकिन अगर आप ऐसे ही कोई भी शॉर्ट बना देंगे, कुछ भी डाल देंगे पंद्रह से बीस सेकेंड का, तो वो वीडियो Viral नहीं होती ही। ऐसे ही अगर आप कोई बड़ी शॉर्ट बनाते हैं, पचास से पचपन सेकंड का कोई शॉर्ट बनाते हैं और आप उसे Viral करना चाहते हैं, तो उसे आपको शुरू में पाँच से दस सेकंड तक आपको कुछ उसमें सस्पेंस रखना होगा ताकि ऑडियंस मजबूर रहे आपके उस शॉर्ट को देखने के लिए। उनके माइंड में ये रहे कि इस शॉर्ट को तो देखना ही चाहिए पूरा कि इसमें आखिर ऐसा क्या हुआ। ठीक है, कुछ ऐसा सस्पेंस आपको क्रिएट करके रखना है अपनी शॉर्ट वीडियो में। अगर आप पचास से पचपन सेकंड का शॉर्ट बनाते हैं तो आपकी वो शॉर्ट ज़रूर Viral होगी, चाहे आप छोटा शॉर्ट बनाएं या बड़ा शॉर्ट बनाएं। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको अपनी शॉर्ट कुछ इस तरीके से बनानी है, इतनी क्रिएटिव बनानी है कि वो आपकी ऑडियंस जो है जब वो अपने शॉर्ट फीड में या फिर सजेशन में जहाँ से भी आपकी शॉर्ट पे आए तो वो एकदम से उसे स्क्रॉल ना करे, उस पर कुछ देर तक रहे, आपकी शॉर्ट वीडियो को देखे, जिससे आपकी शॉर्ट तुरंत Viral होगी। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको अब अच्छे से समझा दिया है कि किस तरीके से आपकी शॉर्ट वीडियो Viral होती है, कितने सेकंड की आपको बनानी चाहिए और कैसी बनानी चाहिए। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.